Hello साथियों, आप सभी का स्वागत और अभिनंदन है Gyanarth Academy यूट्यूब चैनल पर। आज हम जो चर्चा करने वाले हैं वो G20 शिखर सम्मेलन, जो कि हाल ही में इसका आयोजन अपने भारत देश में हुआ था, तो इसके बारे में जो भी फैक्ट है, जो सारी बैठकें या मीटिंग्स हैं, उनमें से जहाँ से सवाल बनेगा एग्जाम्स के अंदर, वो सारे तथ्य मैं आपके सामने लेकर आया हूँ। वो आपका कोई सा भी एग्जाम हो, आर एस प्री में पक्का सवाल बनेगा, एस आई हो या फिर आपका जूनियर अकाउंटेंट हो, एग्रीकल्चर सुपरवाइजर का हो, कोई सा भी अगर आपका एग्जाम है पक्का यहाँ से सवाल बनेगा, क्योंकि इंडिया के अंदर आयोजन हुआ है और G20 शिखर सम्मेलन का आयोजन हुआ, तो पक्का यहाँ से आपका सवाल बनने वाला है। तो क्लास में बने रहिए, क्लास को पूरी अच्छी तरह देखें, स्किप ना करें, पूरे वीडियो को देखना आप ज़रूर, आपको यहाँ से सवाल देखने को एग्जाम्स में मिलेंगे। तो बढ़ता है पहला क्वेश्चन की ओर, देख लेते हैं पहला क्वेश्चन आपका क्या है। G20 शिखर सम्मेलन के कौन सा संस्करण था? पहला आपका ये बनता है, बिल्कुल आपको याद रखना कौन सा संस्करण था, बिल्कुल आपको याद रखना ये 18वां संस्करण था। कौन सा संस्करण था? 18वां संस्करण आपका है, बिल्कुल आपको याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बढ़ते हैं आगे। सबसे पहला क्वेश्चन है आपका कि भारत में G20 सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ, ये आपको बताना है। तो रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर यूपी में, नरेंद्र मोदी स्टेडियम गुजरात में, भारत मंडपम नई दिल्ली में, अरुण जेटली स्टेडियम नई दिल्ली में। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर 3 जो है ना, ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा कि G20 सम्मेलन का जो आयोजन हुआ आपका भारत मंडपम नई दिल्ली के अंदर हुआ है। इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं इस सवाल के अपन। देखो, इस सम्मेलन की जो अध्यक्षता की थी किसने करी थी? बिल्कुल नरेंद्र मोदी जी ने करी थी, बिल्कुल सही है। इसका जो आपका लोगो रखा, क्या रखा? खिलता हुआ कमल। इसका लोगो क्या आपका? खिलता हुआ कमल, ठीक है। G20 शिखर सम्मेलन 2023 संस्करण, ठीक है, कौन सा हुआ संस्करण था? तो ये बिल्कुल आपका 18वां संस्करण था। कौन सा संस्करण था? 18वां संस्करण था। इसकी थीम क्या है? ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखनी है, वसुधैव कुटुंबकम। इसका जो विषय है, इसकी जो थीम है क्या है? वसुधैव कुटुंबकम, एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 26 जुलाई को भारत मंडपम का उद्घाटन किया था। मंडपम देश का सबसे बड़ा कन्वेंशन सेंटर आपका, ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना, देश का सबसे बड़ा जो कन्वेंशन सेंटर है वो कौन सा है? तो मंडपम है, जो कि कहाँ है? नई दिल्ली के अंदर। कब इसका उद्घाटन किया गया? 26 जुलाई को, 26 जुलाई को इसका आपका उद्घाटन किया गया था। तो बढ़ते हैं अगली स्लाइड की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? तो भारत मंडपम नई दिल्ली में G20 शिखर सम्मेलन 2023 के आयोजन स्थल पर 28 फुट ऊंची किसकी प्रतिमा स्थापित की गई है? महात्मा गांधी, नटराजन, कमल फूल और भारत माता। महात्मा गांधी की भी नहीं है आपकी, कमल के फूल की भी नहीं है, भारत माता की नहीं। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, नटराजन की मूर्ति है, ठीक है। इस मूर्ति के बारे में देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट फैक्ट आपके क्या है।
ये जो नटराजन की मूर्ति है ना आपकी, एक तो 19 टन की है। कितने टन की है? 19 टन की और अष्ट धातु की बनी हुई है, यानी आठ धातु की बनी हुई है। इसमें सोना, चांदी, सीसा, तांबा, टिन, पारा, लोहा, जस्ता, ये आठ धातुओं से बनी हुई है, ठीक है। और ये मूर्ति जो है तमिलनाडु के जो स्वामी मलाई जिले के प्रसिद्ध मूर्तिकार है देव सेनापति सतपति के पुत्रों के द्वारा बनाई गई है। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है, बिल्कुल आपको याद रखना। कितने टन की है? उन्नीस टन की है आपकी। कितने धातु की बनी है? आठ धातु की आपकी बनी हुई है। जी ट्वेंटी समूह की स्थापना कब हुई थी आपको बताना। तो जी ट्वेंटी समूह की जो स्थापना हुई थी आपकी कब हुई थी, बिल्कुल आपको याद रखना है। ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ निन्यानवे के अंदर आपका जी ट्वेंटी समूह की स्थापना हुई थी, ठीक है। अब ये जी ट्वेंटी नहीं रहा आपका, अब ये आपका क्या हो गया, तो बिल्कुल आपको याद रखना, अब ये जी ट्वेंटी वन हो गया, ठीक है। बिल्कुल आपको याद रखना पड़ेगा, ये अब क्या हो गया आपका जी ट्वेंटी वन आपका हो गया है। तो इक्कीसवां जो देश बना आपका कौन सा बना था? अफ्रीकन यूनियन, ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना। अफ्रीकन यूनियन को भी इसमें शामिल कर लिया गया। और अफ्रीकन यूनियन के जो वर्तमान अध्यक्ष है वो कौन है, तो बिल्कुल आपको याद रखना अजाली असोमनी। कौन है? अजाली असोमनी। और इसके अंदर कितने देश आते हैं, तो ये भी आपको याद रखना कि 55 देश आते हैं। कितने? 55 देश आपके अफ्रीकन यूनियन के अंदर आते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अगले क्वेश्चन के ऊपर जाते हैं गाइस, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। बिल्कुल आपके सामने अगला क्वेश्चन क्या है, ये इसके बारे में है जो अपन देख लेते हैं कि 1900 जब जी ट्वेंटी की स्थापना हुई थी ना उन्नीस सौ निन्यानवे, तब सात देश ही शामिल थे। एक तो आपका अमेरिका था, एक आपका ब्रिटेन, एक कनाडा, एक जर्मनी, एक फ्रांस, जापान और इटली के विदेश मंत्रियों के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। G twenty, Bharat G twenty का सदस्य कब बना था? मोस्ट इंपॉर्टेंट है उन्नीस सौ निन्यानवे के अंदर। आपको बिल्कुल याद रखना, सवाल आपके बनेगा कि भारत जो है जी ट्वेंटी का सदस्य कब बना? उन्नीस सौ निन्यानवे में बना था। वर्ष 2024 में G20 शिखर सम्मेलन के 19वें संस्करण की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, जरूर एग्जाम्स में आएगा। कनाडा भी नहीं करेगा, जर्मनी भी नहीं करेगा, मैक्सिको भी नहीं करेगा। इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा कि 19वें संस्करण की जो अध्यक्षता करेगा कौन करेगा, कौन सा देश करेगा आपका बिल्कुल ब्राजील करेगा। इससे पहले देखो मैं बता देता हूँ आपको, सत्रहवां संस्करण, अठारहवां संस्करण और उन्नीसवां संस्करण। सत्रहवें की जो अध्यक्षता करी थी किसने करी थी? इंडोनेशिया ने करी थी, बिल्कुल आपको याद रखना। किसने करी थी? इंडोनेशिया। अठारहवें की आपके भारत ने करी और उन्नीसवां जो कि आपको बताया गया कहाँ, ब्राजील के अंदर।
ठीक है, ये जो 19वां इसका G20 शिखर सम्मेलन जो होगा कहाँ होगा, तो बिल्कुल आपको याद रखना ब्राजील के अंदर होगा। कुछ फैक्ट देख लेते हैं इंपॉर्टेंट। पहला G20 शिखर सम्मेलन जो आपके हुआ था 2008 के अंदर हुआ था, वॉशिंगटन डीसी में हुआ था, ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना। पहला G20, <coughs> जी यानी आपका क्या होता है, ग्रुप होता है भाई, क्या होता है जी यानी ग्रुप 20 है ना, जी आर ओ यू पी, यानी पहला ग्रुप 20 शिखर सम्मेलन 2008 के अंदर हुआ था, वॉशिंगटन डीसी अमेरिका में हुआ था। जबकि 17वें G20 शिखर सम्मेलन मैंने आपको बताया था कहाँ हुआ था, इंडोनेशिया के अंदर इसका आयोजन हुआ था। G20 का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो G20 का जो मुख्यालय आपका अमेरिका में भी नहीं है, स्कॉटलैंड में भी नहीं है, डेनमार्क में। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसका कोई मुख्यालय नहीं है। सवाल पूछा जा सकता है अगर थोड़ा सा आपको घुमा दिया जाए कि इसका मुख्यालय कहाँ है और चौथा ऑप्शन आपको दे दिया जाए इनमें कोई नहीं, तो जो राइट आंसर आपका होगा कोई मुख्यालय नहीं है। बिल्कुल आपको याद रखना G20 का कोई भी मुख्यालय नहीं है। G20 के सदस्य में शामिल है, तो बिल्कुल आपको याद रखना भारत से पहले तक इसमें 19 देश और यूरोपियन संघ शामिल था, प्लस अब इसमें कितने हो गए, तो अब अफ्रीकन यूनियन भी हो गया, कौन सा, तो अब मिला के कितने हो गए, तो 20, ठीक है, वापस 19 तो देश ही रहेंगे, दो आपके यूनियन होंगे, 19 प्लस दो यूनियन, ठीक है, तो अब ये हो जाएगा 21, 21, G21 कहलाएगा। अब क्या कहलाएगा, G20 नहीं कहलाएगा आपका, अब G21 कहलाएगा, बिल्कुल आपको याद रखना है। नेक्स्ट, इसके बारे में डिटेल देख लेते हैं। 19 देश कौन कौन से हैं आपका, जर्मनी, अमेरिका, रूस, यूनाइटेड किंगडम, जापान, भारत, Saudi Arabia, Indonesia, तुर्की, ऑस्ट्रेलिया, अर्जेंटीना, ब्राजील, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण कोरिया, कनाडा, फ्रांस, चीन, इटली और यूरोपियन संघ और अफ्रीकन संघ भी मैं इसमें ऐड कर देता हूं आपके, ठीक है। तो बिल्कुल आपको याद रखना अब इसमें अफ्रीकन यूनियन भी शामिल हो गया है। भारत की अध्यक्षता में आयोजित हुई G20 2023 की प्रमुख बैठक, यहाँ से पक्का आपका सवाल बनेगा। बहुत सारी बैठकें कंफ्यूजन करता है तो बार बार ये सारा कंफ्यूजन आपको बिल्कुल क्लास में ही क्लियर करना। सारी बैठकें मैं आपको अच्छे से बताऊंगा, सारी जो बैठकें आप क्लास में ही याद कर लेना। तो बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। भारत में आयोजित पहली बैठक G20 शेरपा बैठक की मेजबानी किस शहर ने की है, ये आपको बताना। उदयपुर राजस्थान, तिरुवनंतपुरम केरला, हैदराबाद तेलंगाना, विजयवाड़ा आंध्र प्रदेश। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी भी नहीं होगा, ऑप्शन नंबर सी भी नहीं होगा, ऑप्शन नंबर बी भी। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। G20 शेरपा की बैठक का आयोजन कहाँ हुआ, तो बिल्कुल आपको याद रखना उदयपुर में। कहाँ हुआ, उदयपुर के अंदर, बिल्कुल आपको याद रखना है।
इससे इसके फैक्टों की बात कर लेते हैं, इसके अदर फैक्ट क्या है तो बिल्कुल अपन देख लेते हैं। इसके अदर फैक्ट ये रहा, अंतर्राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन में किसी भी देश की ओर से शामिल होने वाले व्यक्तिगत प्रतिनिधि को शेरपा कहा जाता है। क्या कहा जाता है शेरपा किसे कहते हैं, आपको बिल्कुल याद रखना, जो व्यक्तिगत प्रतिनिधि होता ना उसको शेरपा कहा जाता। बैठक की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई तो अमिताभ कांत के द्वारा की गई, जो कि भारतीय शेरपा है। और दूसरी बैठक का जो आयोजन हुआ कहाँ हुआ तो कुमारकोम केरल के अंदर, कुमारकोम केरल के अंदर इसकी दूसरी बैठक का आपका आयोजन हुआ है। G20 देशों के वित्त मंत्री और केंद्रीय बैंक और गवर्नरों की जो पहली बैठक का आयोजन कहाँ हुआ था ये आपको बताना है। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर टू आपका बैंगलोर के अंदर, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंक गवर्नर की जो पहली बैठक का आयोजन हुआ कहाँ हुआ तो बेंगलुरु में हुआ। वापस आपको याद रखना, पहले मैंने आपको बताया था पहले शेरपा का जो आयोजन कहाँ हुआ था तो बिल्कुल आपको याद रखना उदयपुर में हुआ था। कहाँ हुआ था? उदयपुर के अंदर, ठीक है, G20 शेरपा बैठक। अब आपका जो सवाल है क्या है कि वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंक गवर्नर की जो पहली बैठक हुई थी बेंगलुरु में हुई थी। इसके बारे में कुछ देख लेते हैं फैक्ट जो कि एग्जाम के दृष्टि से महत्वपूर्ण है। बैठक की अध्यक्षता निर्मला सीतारमण के द्वारा और सह अध्यक्षता जो की थी रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास के द्वारा आपकी की गई थी, बिल्कुल आपको याद रखना। वर्तमान में भारत की जो वित्त मंत्री है वो निर्मला सीतारमण है और रिजर्व बैंक के जो गवर्नर है शक्तिकांत दास है। दूसरी बैठक का जो आयोजन हुआ था वॉशिंगटन डीसी के अंदर हुआ था। कहा? वॉशिंगटन डीसी के अंदर इसका आयोजन हुआ था, बिल्कुल आपको याद रखना। ये आपका कहाँ पड़ता था? आपका अमेरिका में पड़ता। तीसरी बैठक, तीसरी बैठक का जो आयोजन हुआ था वो कहाँ हुआ था? तो गांधीनगर गुजरात के अंदर हुआ था। कहाँ हुआ था? गांधीनगर गुजरात के अंदर इसकी तीसरी बैठक का आपका आयोजन हुआ था, बिल्कुल आपको याद रखना। तीसरी बैठक का जो आयोजन हुआ था कहाँ हुआ था? बिल्कुल गांधीनगर गुजरात के अंदर इसका आयोजन हुआ था। नेक्स्ट आगे देख लेते हैं, 2022 में G20 india की पहली विकास कार्य समूह की बैठक की मेजबानी किस शहर ने की? मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल है। कौन सी बैठक? विकास कार्य समूह की बैठक का आयोजन किया गया किसके द्वारा? मुंबई के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अदर फैक्टर की बात कर लेते हैं तो दूसरी विकास कार्य समूह की बैठक हुई थी कुमारकोम केरल के अंदर और तीसरी विकास कार्य समूह की जो बैठक हुई थी वो गोवा के अंदर हुई थी। कहाँ हुई थी? गोवा के अंदर हुई थी, बिल्कुल आपको याद रखना है, जो कि आपकी एग्जाम में बल्क यहाँ से बिल्कुल आपका सवाल बनेगा। <clears throat> अगला देख लेते हैं, 2022 में G20 प्रेसिडेंसी के तहत पहली G20 framework working group की बैठक कहाँ आयोजित हुई थी आपको बताना। कोलकाता, नई दिल्ली, बेंगलुरु और हैदराबाद। तो इसका जो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा बिल्कुल आपको देखना। तो कोलकाता में भी नहीं हुई थी बिल्कुल, नई दिल्ली में भी नहीं हुई थी, हैदराबाद में। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इसका आयोजन कहाँ हुआ था? बेंगलुरु के अंदर। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। फ्रेमवर्क वर्किंग ग्रुप के बारे में थोड़े तथ्य देख लेते हैं अपन।
भारत की अध्यक्षता में पहली जी ट्वेंटी संयुक्त वित्त, ये नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट बैठक आ गई आपके, है ना? संयुक्त वित्त और स्वास्थ्य मंत्री परिषद बैठक की अध्यक्षता किसने की थी? मनसुख मंडाविया और निर्मला सीतारमण। उपयुक्त दोनों या गजेंद्र सिंह शेखावत जो कि वर्तमान में जल शक्ति मंत्री है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी है जो आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। मनसुख मंडाविया के द्वारा भी की गई थी और निर्मला सीतारमण के द्वारा भी की गई थी। मनसुख मंडाविया जो कि वर्तमान में स्वास्थ्य मंत्री है कैबिनेट के अंदर, निर्मला सीतारमण आपकी वित्त मंत्री है और गजेंद्र शेखावत आपके क्या है, जल शक्ति मंत्री है। ये भी आपको याद रखना है। 2023 में वित्तीय समावेशन पर जी ट्वेंटी समूह की पहली बैठक का आयोजन कहाँ आयोजित हुई थी? ठीक है, ये आपको बताना। तो नई दिल्ली, कोलकाता, चंडीगढ़, हैदराबाद। तो आपकी नई दिल्ली में भी नहीं हुई, चंडीगढ़ में भी नहीं हुई, हैदराबाद में भी नहीं। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? 2023 में भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी के तहत पहली अवसंरचना कार्य समूह की बैठक कहाँ आयोजित हुई है, ये आपको बताना है। केवड़िया गुजरात, हावेरी कर्नाटक, पुणे महाराष्ट्र, उदयपुर राजस्थान। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। कहाँ आयोजन हुआ? पुणे महाराष्ट्र के अंदर इसका आयोजन आपका हुआ है। <coughs> 2023 में भारत में G twenty health working group की पहली बैठक, याद रखना आपको, हेल्थ वर्किंग ग्रुप की पहली बैठक कहाँ आयोजित हुई है? हैदराबाद तेलंगाना, तिरुवनंतपुरम केरल, गंगटोक सिक्किम और विजयवाड़ा आंध्र प्रदेश। इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा option number B, option number B Thiruvananthapuram Kerala के अंदर इसका आयोजन हुआ। कौन सी बैठक? हेल्थ वर्किंग ग्रुप की जो पहली मीटिंग हुई आपकी पहली बैठक हुई है, कहाँ हुई है? तो बिल्कुल आपको याद रखना तिरुवनंतपुरम केरल के अंदर इसकी आपकी पहली बैठक हुई है। 2023 में जी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संरचना कार्य समूह की पहली बैठक किस शहर में आयोजित की गई है, ये आपको बताना। कोलकाता, जयपुर, चंडीगढ़ और नई दिल्ली। जो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा कि चंडीगढ़ के अंदर आपकी अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संरचना कार्य समूह की पहली बैठक का आयोजन हुआ है। 2023 में जी ट्वेंटी पर्यटन कार्य समूह और पर्यटन मंत्रियों की बैठक कहाँ आयोजित हुई है, ये आपको बताना है। तो केरल, गोवा, बिहार और लद्दाख। तो इसका जो आयोजन हुआ कहाँ हुआ, तो बिल्कुल आपको याद रखना ऑप्शन नंबर बी गोवा के अंदर इसका आपका आयोजन हुआ। कौन सी बैठक है? पर्यटन कार्य समूह और पर्यटन मंत्रियों की जो बैठक का आयोजन हुआ कहाँ हुआ, बिल्कुल आपको याद रखना गोवा के अंदर। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा।
2023 में G twenty education working group की पहली बैठक कहाँ आयोजित हुई है आपको बताना। कौन सी बैठक है? एजुकेशन वर्किंग ग्रुप। तो इस बैठक का जो आयोजन हुआ नई दिल्ली, गुजरात, चेन्नई और हैदराबाद। इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी। कहाँ आयोजन हुआ? ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, चेन्नई के अंदर इसका आयोजन हुआ है। G twenty education working group की दूसरी बैठक का जो आयोजन हुआ था अमृतसर, अमृतसर के अंदर हुआ था, बिल्कुल आपको याद रखना, ठीक है। जी ट्वेंटी की दूसरी बैठक, जबकि भुवनेश्वर में तीसरी बैठक का जो आयोजन हुआ था वो भुवनेश्वर के अंदर हुआ था, और एजुकेशन ग्रुप की जो चौथी बैठक का आयोजन हुआ था वो पुणे महाराष्ट्र के अंदर हुआ था, ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट, 2023 में भारत के जी ट्वेंटी अध्यक्षता के अंतर्गत रोजगार कार्य समूह की पहली बैठक कहाँ आयोजित हुई है ये आपको बताना। तिरुवनंतपुरम केरल, हैदराबाद तेलंगाना, जोधपुर राजस्थान, विजयवाड़ा आंध्र प्रदेश। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। जोधपुर राजस्थान के अंदर आपकी रोजगार कार्य समूह की पहली बैठक का आयोजन हुआ है, जो कि आपको याद रखना है। राजस्थान में जो करंट अफेयर पूछा जाएगा, ये जितने भी जो राजस्थान से रिलेटेड राजस्थान के अंदर जो जो बैठकें हुई है ना, बिल्कुल आपको याद रखनी है, एक जरूर आपका एग्जाम्स के अंदर पूछा जाएगा। रोजगार कार्य समूह की दूसरी बैठक आपके गुवाहाटी असम के अंदर हुई थी, जबकि तीसरी बैठक की बात कर लेते हैं जिनेवा स्विट्जरलैंड में हुई थी, और चौथी बैठक जो हुई थी आपके एमपी, एमपी के इंदौर के अंदर हुई थी। कहाँ हुई थी भाई? इंदौर एमपी के अंदर आपकी चौथी बैठक हुई थी, बिल्कुल आपको याद रखना है। 2023 में भारत की पहली एनर्जी ट्रांजिशन वर्क ग्रुप की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत बैठक का आयोजन कहाँ हुआ था? ये आपका पूरा भारत है ना, ये थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया, बिल्कुल आपको याद रखना। भारत की पहली एनर्जी ट्रांजिशन वर्किंग ग्रुप की जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के तहत बैठक कहाँ आयोजित हुई थी ये आपको बताना। हैदराबाद, बेंगलुरु, चेन्नई और कोलकाता। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसका जो आयोजन हुआ था पहली एनर्जी और ट्रांजिशन वर्किंग ग्रुप का जो मीटिंग हुई थी तो बेंगलुरु में हुई थी। दूसरी एनर्जी ट्रांजिशन वर्किंग ग्रुप की बैठक की मैं बात कर लेता हूँ तो ये गांधीनगर गुजरात के अंदर हुई थी। कहाँ हुई थी आपको याद रखना, गांधीनगर गुजरात। तीसरी बैठक transition work group working group की बात कर लो तो मुंबई के अंदर आपकी हुई थी, ठीक है। और चौथी एनर्जी ट्रांजिशन वर्किंग ग्रुप की जो बैठक आपकी हुई थी गोवा के अंदर हुई है, आपको बिल्कुल याद रखना है। नेक्स्ट, भारत की G20 की अध्यक्षता में हिस्से के रूप में पहली टूरिज्म वर्किंग ग्रुप की जो बैठक 2023 में कहाँ आयोजित हुई थी आपको बताना है। तो इसका जो देखते राइट आंसर क्या होगा भाई, शिलांग के अंदर हुई, कच्छ में हुई है, पणजी में हुई है, महू में हुई है। तो इसका जो आयोजन हुआ आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा भाई। कहाँ? कच्छ गुजरात के अंदर इसका आयोजन हुआ, कच्छ गुजरात के अंदर इस बैठक का आयोजन हुआ है। नेक्स्ट देख लेते गाइस, तो दूसरी जो टूरिज्म वर्किंग ग्रुप की जो बैठक हुई है सिलीगुड़ी और दार्जिलिंग में हुई है, जबकि तीसरी टूरिज्म वर्किंग ग्रुप की बात कर लूँ तो मैं श्रीनगर के अंदर हुई है। कहाँ हुई है? श्रीनगर के अंदर। और चौथी टूरिज्म वर्किंग ग्रुप की मैं बात कर लूँ तो गोवा के अंदर हुई है, बिल्कुल आपको याद रखना है। 2023 में G20 india के पर्यावरण और जलवायु स्थिरता कार्य समूह की पहली बैठक की मेजबानी किस शहर ने की है, ये आपको बताना है। कोलकाता, बेंगलुरु, नई दिल्ली और जम्मू कश्मीर। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर टू बेंगलुरु। क्या राइट आंसर हो जाएगा? बेंगलुरु की इंडिया की पर्यावरण और जलवायु स्थिरता की जो कार्य समूह की जो पहली बैठक हुई है आपकी कहाँ आयोजन हुआ इसका, तो बिल्कुल आपको याद रखना बेंगलुरु के अंदर इसका आयोजन हुआ है। <coughs> नेक्स्ट सवाल देख लेते गाइस, नेक्स्ट सवाल आपका क्या है, तो इसके तथ्य देख लेते। पर्यावरण जलवायु स्थिरता कार्य समूह की दूसरी बैठक का आयोजन आपके गांधीनगर में हुआ, कहाँ? जबकि तीसरी बैठक का आयोजन आपका मुंबई में हुआ और चौथी बैठक का जो आयोजन हुआ आपके चेन्नई के अंदर हुआ। कहाँ हुआ? चेन्नई के अंदर, बिल्कुल आपको याद रखना है। 2023 में G twenty digital innovation alliance शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ ये आपको बताना है, ठीक है, बिल्कुल आपको बताना है। तो गांधीनगर, जयपुर, बेंगलुरु, नई दिल्ली। तो इसका जो आपका राइट आंसर होगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। 2023 में भारत की G20 की अध्यक्षता के तहत पहली डिजिटल इकोनॉमी वर्किंग ग्रुप की बैठक कहाँ आयोजित हुई है ये आपको बताना। तो लखनऊ उत्तर प्रदेश, केवड़िया गुजरात, उदयपुर राजस्थान, हैदराबाद तेलंगाना। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। दूसरी डिजिटल इकोनॉमी वर्किंग ग्रुप की बैठक आपके हैदराबाद में हुई है, कहाँ हुई है? हैदराबाद के अंदर। जबकि तीसरी डिजिटल इकोनॉमी वर्किंग ग्रुप की बैठक की बात कर लूँ तो पुणे के अंदर हुई है। कहाँ हुई है आपको बिल्कुल याद रखना, पुणे के अंदर। कहाँ हुई है? पुणे के अंदर आपकी बैठक हुई है।
G20 संस्कृति कार्य समूह की पहली बैठक कहाँ आयोजित की जाएगी, ये आपको बताना। केवड़िया गुजरात, उदयपुर राजस्थान, हैदराबाद तेलंगाना और खजुराहो मध्य प्रदेश। तो G20 संस्कृति कार्य समूह की जो पहली बैठक का आयोजन हुआ था ना आपके, तो बिल्कुल आपको याद रखना खजुराहो एमपी के अंदर इसका आयोजन हुआ है। ऑप्शन नंबर डी जो है आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। संस्कृति कार्य समूह की दूसरी बैठक की अगर मैं बात करता हूं तो दूसरी बैठक आपके भुवनेश्वर के अंदर हुई है, जबकि मैं तीसरी बैठक की बात कर रहा तो हम्पी कर्नाटक के अंदर आपकी हुई है। ये फैक्ट भी आपको याद रखना है। 2023 में G20 विदेश मंत्रियों की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? नई दिल्ली, चंडीगढ़, बेंगलुरु, कोलकाता। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा? कोलकाता में भी नहीं हुई है आपकी, बेंगलुरु में भी नहीं हुई, चंडीगढ़ में भी नहीं। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। और बैठक की अध्यक्षता डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर विदेश मंत्री है जो वर्तमान उनके द्वारा आपकी की गई है। 2023 में भारत की G20 अध्यक्षता के तहत पहली सस्टेनेबल फाइनेंस वर्किंग ग्रुप की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? केवड़िया गुजरात या फिर गुवाहाटी असम, फिर उदयपुर राजस्थान या हैदराबाद तेलंगाना। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा कौन सा, बिल्कुल आपको याद रखना है। हैदराबाद तेलंगाना में भी नहीं हुई, उदयपुर राजस्थान में भी नहीं हुई है, केवड़िया गुजरात में भी नहीं हुई। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, गुवाहाटी असम के अंदर इसका आयोजन आपका हुआ है। दूसरी सस्टेनेबल फाइनेंस वर्किंग ग्रुप की बैठक की बात कर लेता तो उदयपुर के अंदर हुई है। तीसरी सस्टेनेबल फाइनेंस वर्किंग ग्रुप की बैठक की मैं बात करता हूं तो महाबलीपुरम तमिलनाडु, महाबलीपुरम तमिलनाडु के अंदर हुई है। 2023 में भारत की G20 की अध्यक्षता के तहत पहली व्यापार और निवेश कार्य समूह की बैठक कहाँ आयोजित हुई है, ये आपको बताना है। श्रीनगर, मुंबई, कोची और लखनऊ। तो इस सवाल का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल लखनऊ में बिल्कुल नहीं हुई है, कोची में भी नहीं हुई है, श्रीनगर में भी नहीं। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कि मुंबई में इसका आयोजन हुआ। कौन सी बैठक है? पहली व्यापार और निवेश कार्य समूह की बैठक। दूसरी व्यापार और निवेश कार्य समूह की जो आपकी बैठक हुई है बिल्कुल आपको याद रखना बेंगलुरु। इसका आयोजन आपका कहाँ हुआ तो बिल्कुल आपको याद रखना बेंगलुरु में हुआ था। जबकि तीसरी व्यापार निवेश कार्य समूह की बैठक की बात कर लूँ तो केवड़िया गुजरात, बिल्कुल आपको याद रखना केवड़िया गुजरात। चौथी व्यापार और निवेश कार्य समूह की बैठक की मैं बात कर लूँ तो जयपुर के अंदर हुई है। कहाँ? जयपुर के अंदर, जिसे गुलाबी सिटी के नाम से भी जाना जाता है, गुलाबी शहर।
तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, देख लेते हैं अगला क्वेश्चन आपका क्या है। 2023 में भारत की G20 की अध्यक्षता के तहत कृषि कार्य समूह की पहली कृषि प्रतिनिधि बैठक कहाँ आयोजित हुई है, ये आपको बताना है। नई दिल्ली, इंदौर, गुरुग्राम और कोलकाता। तो इसका जो आपका सही आंसर होगा, कोलकाता में भी नहीं हुई है आपके, गुरुग्राम में भी नहीं हुई, नई दिल्ली में भी नहीं। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। कहाँ इसका आयोजन हुआ? तो बिल्कुल इंदौर के अंदर आयोजन हुआ था। कौन सी आपकी बैठक है? तो कृषि कार्य समूह की पहली कृषि प्रतिनिधि बैठक, इसका आयोजन आपके कहाँ होता है? इंदौर एमपी के अंदर इसका आपका आयोजन हुआ है। बिल्कुल आपको याद रखना है। बढ़ते हैं आगे। कृषि कार्य समूह की दूसरी कृषि प्रतिनिधि बैठक का जो आयोजन हुआ चंडीगढ़ के अंदर हुआ। कहा? आपको याद रखना, दूसरी का चंडीगढ़ में, जबकि तीसरी की बात कर लूँ तो हैदराबाद के अंदर। कृषि कार्य समूह की जो तीसरी आपकी कृषि प्रतिनिधि बैठक का आयोजन हुआ, कहाँ हुआ? तो बिल्कुल आपको याद रखना हैदराबाद में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अगस्त 2023 में G20 महिला सशक्तिकरण मंत्री स्तरीय सम्मेलन को कहाँ संबोधित किया था, ये आपको बताना है। तो चंडीगढ़, बेंगलुरु, जयपुर। इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा, देखो चंडीगढ़ में भी नहीं है, बेंगलुरु में भी नहीं, जयपुर में भी नहीं, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इसका आयोजन आपका कहाँ हुआ था? तो बिल्कुल संबोधित जो किया था गांधीनगर गुजरात के अंदर। ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, 2023 में भारत की अध्यक्षता में तीसरी G20 भ्रष्टाचार विरोधी कार्य समूह की बैठक का आयोजन कहाँ हुआ, ये आपको बताना है। तो ईटानगर में बिल्कुल नहीं हुआ, रायबरेली में भी नहीं हुआ, जयपुर में भी नहीं, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कोलकाता के अंदर इसका आयोजन आपका हुआ था। ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, ये थोड़ा मिसप्रिंट हो गया है ना, टाइपिस्ट द्वारा थोड़ा गलती कर दी गई है। 2023 में भारत की G20 की अध्यक्षता के तहत पहली आपदा और जोखिम न्यूनीकरण कार्य समूह की बैठक कहाँ आयोजित हुई है, ये आपको बताना है। धर्मशाला हिमाचल प्रदेश, हैदराबाद तेलंगाना, गांधीनगर गुजरात और सूरजकुंड हरियाणा। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इसका जो आयोजन हुआ आपके गांधीनगर गुजरात के अंदर। कौन सी बैठक है? पहली आपदा और जोखिम न्यूनीकरण कार्य समूह की जो बैठक है कहा? बिल्कुल ये गांधीनगर के अंदर हुई है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं गाइस, देख लेते हैं अगला क्वेश्चन आपका क्या है। रक्षा मंत्री राजनीत राजनाथ सिंह ने G twenty engagement group civil ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 का उद्घाटन कहाँ किया था, ये आपको बताना है। तो जयपुर, इंदौर, मुंबई, चंडीगढ़। इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा जी ट्वेंटी इंगेजमेंट ग्रुप का जो उद्घाटन किया गया, कहाँ किया गया, तो बिल्कुल आपको याद रखना ऑप्शन नंबर ए जो है ना आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इसका जो उद्घाटन किया गया जयपुर के अंदर किया गया, जो कि राजस्थान की राजधानी आपकी है। 2023 में भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के अंतर्गत श्रम एवं रोजगार मंत्रियों की बैठक कहाँ आयोजित हुई है, ये आपको बताना है। जयपुर, इंदौर, कोची, मुंबई। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल देख लेते हैं। मुंबई में भी नहीं है बिल्कुल, कोची में भी नहीं है, जयपुर में भी नहीं। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका इंदौर के अंदर इसका आयोजन हुआ है। <clears throat> कौन सी बैठक है? श्रम एवं रोजगार मंत्रियों की जो बैठक का आयोजन हुआ इंदौर के अंदर हुआ, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका। 2023 में भारत की जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के तहत ऊर्जा मंत्रियों की बैठक कहाँ आयोजित हुई है, ये आपको बताना। केरला, बिहार, गोवा और असम। इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा असम में भी नहीं हुई है बिल्कुल, बिहार में भी नहीं हुई, केरल में भी नहीं। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जो है ना आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। भारत की जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के तहत पहली महिला ट्वेंटी बैठक कहाँ आयोजित हुई है ये आपको बताना है। तो भोपाल मध्य प्रदेश, बीकानेर राजस्थान, हैदराबाद तेलंगाना, संभाजी नगर महाराष्ट्र, संभाजी नगर महाराष्ट्र। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। पहली वुमेन ट्वेंटी की जो बैठक हुई है आपकी बिल्कुल संभाजी नगर महाराष्ट्र के अंदर हुई है। कहाँ हुई है? संभाजी नगर महाराष्ट्र के अंदर हुई है। ऑप्शन नंबर डी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगली बात कर लेते हैं गाइस। अगला 2022 में भारत जी ट्वेंटी की अध्यक्षता में वित्त एवं केंद्रीय बैंक के उप प्रमुखों की जो पहली बैठक का जो आयोजन हुआ था वो कहाँ हुआ ये आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हैदराबाद, बेंगलुरु, श्रीनगर, वाराणसी। तो ऑप्शन नंबर बी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बैठक की अध्यक्षता वित्त मंत्रालय और भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा आपकी की गई है। कौन सी बैठक है आपकी? तो वित्त एवं केंद्रीय बैंक के उप प्रमुखों की जो पहली बैठक का जो आयोजन हुआ आपके बेंगलुरु में हुआ। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं गाइस, 2023 में भारत की जी ट्वेंटी की अध्यक्षता में साइंस ट्वेंटी इंगेजमेंट ग्रुप की बैठक कहाँ आयोजित हुई है ये आपको बताना है। लक्षद्वीप, मुंबई, लद्दाख, नई दिल्ली। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इसका जो आयोजन हुआ आपके लक्षद्वीप के अंदर हुआ। कहाँ हुआ? लक्षद्वीप के अंदर इसका आयोजन हुआ। कौन सी बैठक है? साइंस ट्वेंटी इंगेजमेंट ग्रुप की बैठक।
G20 का research and innovation initiative gathering सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित हुआ है, ये आपको बताना। तो धर्मशाला हिमाचल प्रदेश, श्रीनगर जम्मू कश्मीर, हैदराबाद तेलंगाना, कोलकाता पश्चिम बंगाल। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए जो है ना आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इसका जो आयोजन हुआ धर्मशाला हिमाचल प्रदेश के अंदर रिसर्च एंड इनिशिएटिव गैदरिंग सम्मेलन का जो आयोजन हुआ कहाँ हुआ, तो बिल्कुल आपको याद रखना है धर्मशाला हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं गाइस। 2023 में भारत की G20 की अध्यक्षता के तहत कृषि प्रमुख और वैज्ञानिकों की बैठक कहाँ आयोजित हुई है, ये आपको बताना। वाराणसी, पटना, गुरुग्राम, अहमदाबाद। तो इसका आयोजन अहमदाबाद में भी नहीं हुआ आपके, गुरुग्राम में भी नहीं हुआ, पटना में भी नहीं हुआ। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इसका जो आयोजन हुआ वाराणसी के अंदर हुआ। नेक्स्ट, 2023 में G20 देशों के संसद अध्यक्षों को पी ट्वेंटी सम्मेलन 2023 में किस देश में आयोजित हुआ है, ये आपको बताना है। जर्मनी, भारत, जापान, डेनमार्क। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल देखते हैं अपन कौन सा इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो है ना आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अपना प्यारा देश भारत के अंदर इसका आयोजन हुआ है। आयोजन स्थल जो था आपका मुंबई था। ऑप्शन मुंबई जो जहां पर आपके संसद के अध्यक्षों का पी ट्वेंटी सम्मेलन की जो आयोजन हुआ था। भारत के किस शहर को भारत की G20 की प्रेसिडेंसी के तहत यू ट्वेंटी साइकिल यानी यू ट्वेंटी साइकिल की मेजबानी के लिए चुना गया है? कोलकाता, अहमदाबाद, हैदराबाद, नई दिल्ली। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी है, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इसका जो आयोजन हुआ आपका कहाँ हुआ, तो अहमदाबाद के अंदर हुआ। G20 देशों के विकास मंत्रियों की बैठक की मेजबानी किस भारतीय शहर ने की थी, ये आपको बताना। तो वाराणसी, हैदराबाद, देहरादून और कोलकाता। तो देखते हैं इसका जो आपका है राइट आंसर कौन सा होने वाला है। तो इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए जो है ना आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा कि इसका जो आयोजन हुआ कौन से शहर में, इसकी जो मेजबानी करी किस शहर ने की, तो वाराणसी ने की थी, बिल्कुल आपको याद रखना है। अप्रैल 2023 में भारत की G20 की अध्यक्षता के दौरान G20 कार्यक्रम की मेजबानी किस केंद्र शासित प्रदेश ने की है? तो इसकी जो मेजबानी की है किसने की है, तो बिल्कुल आपको याद रखना नई दिल्ली, लद्दाख, पुडुचेरी, लक्षद्वीप। तो ऑप्शन नंबर टू जो है ना आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। किसके द्वारा की गई है, तो लद्दाख के द्वारा आपकी की गई है। ऑप्शन नंबर बी जो है आपका बिल्कुल सही आंसर होगा।
केंद्र सरकार ने बिजनेस ट्वेंटी इंडिया का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? मुकेश अंबानी, अजीम प्रेमजी, राजनाथ सिंह और एन चंद्रशेखरन। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल मुकेश अंबानी को भी बिल्कुल नहीं नियुक्त किया है, अजीम प्रेमजी को भी नहीं, राजनाथ सिंह को भी नहीं। ऑप्शन नंबर डी जो है ना आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, N Chandrasekaran. Option number D जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। 2023 में G20 सशक्तिकरण की बैठक, पहली बैठक का आयोजन कहाँ आयोजित हुई है ये आपको बताना है। इसका आयोजन कहाँ हुआ बिल्कुल आपको बताना है। शिमला, ठीक है, पटना या इंदौर, या इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा आगरा के अंदर। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? बिल्कुल आगरा। ऑप्शन नंबर फोर जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, 2023 के G20 सम्मेलन में भारतीय शेरपा कौन थे? नरेंद्र मोदी, राजीव अरोड़ा, अमिताभ कांत, अमित शाह। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, देश के सिविल ट्वेंटी का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है ये आपको बताना है। इंपॉर्टेंट सवाल है, बिल्कुल एग्जाम की दृष्टि से मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल आपको नोट्स में ऐड करना चाहिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अमृतानंदमयी देवी जिन्हें अम्मा में कहा जाता है, अंजलि शर्मा, स्मृति ईरानी, निर्मला सीतारमण। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए, अमृतानंदमयी देवी यानी अम्मा को आपका किसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो सिविल ट्वेंटी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अब अपन देख लेते हैं G20 शिखर सम्मेलन के आमंत्रित सदस्य देश और उनके राष्ट्रीय अध्यक्षों की सूची। ठीक है, जापान के जो वर्तमान प्रधानमंत्री कौन है? तो बिल्कुल आपको याद रखना फूमियो किशिदा। इटली के प्रधानमंत्री कौन है? जॉर्जिया मेलोनी। कौन है भाई इटली के जो है? जॉर्जिया मेलोनी। अमेरिका के जो वर्तमान राष्ट्रपति जो बाइडन, कौन है? बिल्कुल आपको याद रखना जो बाइडन। वापस से बताता हूँ, जापान के प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा, कौन है भाई? फूमियो किशिदा। जबकि इटली के जो प्रधानमंत्री है वो कौन है? तो जॉर्जिया मेलोनी। कौन है? जॉर्जिया मेलोनी। जबकि अमेरिका के वर्तमान राष्ट्रपति की मैं बात कर लेता हूं तो जो बाइडन। कौन है भाई? Joe Biden. इंडोनेशिया के राष्ट्रपति की बात कर लेता हूं तो जोको विडोडो। कौन है भाई? जोको विडोडो। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री की मैं बात करूं तो एंथोनी अल्बानीज, एंथोनी अल्बानीज बिल्कुल आपको याद रखना है। दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति की बात कर लूं तो Cyril Ramaphosa, Cyril Ramaphosa. Britain के राष्ट्रपति की, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री की बात कर लूं तो ऋषि सुनक। कौन है? ऋषि सुनक। और चीन के प्रधानमंत्री की मैं बात कर लूं तो ली कियांग। कौन है? ली कियांग।
और फ्रांस के राष्ट्रपति की मैं बात कर लूँ तो एम एमनुअल मैक्रोन, कौन है? एमनुअल मैक्रोन, बिल्कुल आपको याद रखना। वापस से बता देता हूँ मैं, इंडोनेशिया के जो राष्ट्रपति कौन है? जोको विडोडो है। जबकि ऑस्ट्रेलिया के जो प्रधानमंत्री आपके कौन है? तो एंथनी अल्बानीज। जबकि दक्षिण अफ्रीका का आपके राष्ट्रपति सिरिल रामफोसा, कौन है? Cyril Ramaphosa. Sorry guys, Britain के प्रधानमंत्री की मैं बात कर लेता हूँ तो ऋषि सुनक है। कौन है? ऋषि सुनक है आपके। और इसके अलावा चीन के प्रधानमंत्री की मैं बात कर लेता हूँ ली कियांग। चीन के प्रधानमंत्री कौन है? ली कियांग। और फ्रांस के राष्ट्रपति की मैं बात कर लेता हूँ एमनुअल एमनुअल मैक्रोन, कौन है? एमनुअल मैक्रोन है, बिल्कुल आपको याद रखना है। बढ़ते हैं आगे। कनाडा के प्रधानमंत्री की मैं बात कर लूँ तो जस्टिन ट्रूडो है। कौन है भाई? जस्टिन ट्रूडो, बिल्कुल आपको याद रखना कौन है? जस्टिन ट्रूडो है। जबकि ब्राजील के राष्ट्रपति की मैं बात कर लूँ तो Luiz Inacio Lula da Silva, ठीक है, बड़ा लंबा चौड़ा नाम है, वापस से बता देता हूँ, Luiz Inacio Lula da Silva. और सऊदी अरब के प्रधानमंत्री की मैं बात कर लूँ, क्राउन प्रिंस कौन है? तो मोहम्मद बिन सलमान है। कौन है? मोहम्मद बिन सलमान। और जर्मनी के चांसलर की मैं बात कर लूँ तो ओलाफ स्कॉल्ज है। कौन है? Olaf Scholz, Olaf Scholz. और तुर्की के राष्ट्रपति की मैं बात कर लूँ तो तैयब अर्दोगान, रेसेप है तैयब अर्दोगान है। दक्षिण कोरिया की मैं बात कर लूँ तो राष्ट्रपति कौन है? यूसुक येओल, यूसुक ये ओल, यूसुक ये ओल, बिल्कुल आपको याद रखना। वापस से बता देता हूँ, कनाडा के प्रधानमंत्री आपके कौन है? तो जस्टिन ट्रूडो है। ब्राजील के राष्ट्रपति की मैं बात कर लूँ तो Luiz Inacio Lula da Silva है। मोहम्मद बिन सलमान जो कि आपके सऊदी अरब के प्रधानमंत्री यानी क्राउन प्रिंस है। जर्मनी के चांसलर की मैं बात कर लेता हूँ तो ओलाफ स्कोल्ज है। तुर्की के राष्ट्रपति की मैं बात कर लूँ तो रेसेप तैयब एर्दोगन है। और दक्षिणी कोरिया के राष्ट्रपति की मैं बात करता हूँ तो यूसुक ये ओल है। कौन है भाई? यूसुक ये ओल, बिल्कुल आपको याद रखना है। दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति कौन है? तो यूसुक ये ओल। बढ़ते हैं अगली, तो बस आज के लिए इतना ही। तो आज के क्लास को हम यही विराम देना चाहेंगे। अगली क्लास में आपसे फिर मुलाकात होगी। यहाँ से आपका पक्का सवाल बनेगा, आपका राजस्थान लेवल का, स्टेट लेवल का कोई एग्ज़ाम हो, इंडिया लेवल का कोई एग्ज़ाम हो, इसके अलावा कोई सा भी आपका एग्ज़ाम हो, क्योंकि जी शिखर ट्वेंटी सम्मेलन की जो मेज़बानी करी भारत देश ने करी है, तो पक्का आपका यहाँ से सवाल बनने वाला है। किसने करी मेज़बानी? भारत ने, ठीक है। एक चंद्रयान थर्ड से भी आपका पक्का सवाल बनेगा। एक तो G20 शिखर सम्मेलन जो है आपको रट लेना है, और इसके अलावा चंद्रयान थर्ड भी आपको रटना है, पक्का आपका करंट अफेयर का सवाल यहाँ से बनने वाला है। तो अगर आप देखो हमारे चैनल पर नए हो तो बिल्कुल हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बेहतरीन करंट अफेयर का जो कि कंटेंट है आपको उपलब्ध करवाया जाता है, और कमेंट भी कीजिएगा और लाइक भी कीजिएगा। तो आज के क्लास को हम यही विराम देना चाहेंगे। अगली क्लास में आपसे फिर मुलाकात होगी साथियों। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।